हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस फाइनली यहाँ पर अपने LAST WORLD का अपडेट आ चुका है और इस अपडेट में इन्होंने कुछ चीज़ें भाई फिक्स करी हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी थी। तो क्या चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ। पहले तो गेम अपना अपडेट कर लेते हैं। आप लोग देख सकते हो भाई प्ले स्टोर पे है ये, मैं अपडेट कर रहा हूँ और अपडेट आ चुका है। और इस अपडेट में भाई इन्होंने कुछ नए मॉन्स्टर ऐड किए हैं, यानी कि पैल मॉन्स्टर ऐड किए हैं और कुछ बग वग फिक्स किया है भाई इसमें इन्होंने। तो ठीक है, देखेंगे गेम चालू होगा तो क्या क्या इन्होंने किया है। बाकी ठीक है, गेम तो अपना काफ़ी सही पहले भी था, पर हाँ एक चीज़ दिक्कत थी कि वो लेवल 30 से स्टार्ट हो रहा था, जबकि हम लोग का लेवल 1 से स्टार्ट होना चाहिए। तो हो सकता है वो बग जो है वो अभी फिक्स हो चुका होगा। तो फिलहाल अपना गेम जो है वो अपडेट हो चुका है। तो चलो भाई GAMEPLAY शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग भाई यहाँ पर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन पर सेट कर लीजिएगा, ताकि भाई इसी तरीके के मज़ेदार GAMEPLAY वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। तो भाई यहाँ पर गेम अपना अपडेट हो चुका है और जैसा कि मैंने कहा था भाई इन्होंने जो है वो काफ़ी कुछ चीज़ें सही कर दी है। जैसे कि यहाँ पर अपना लेवल 1 दिख रहा है आप लोगों को, बाकी इन्वेंट्री में सब कुछ सेम है, बल्कि जो मैंने कलेक्ट किया था वो तो भाई खो गया है कहीं। तो ठीक है भाई, वो लकड़ियाँ और पत्थर मैं बाद में जो है कलेक्ट कर लूँगा। और यहाँ पर कुछ नए टास्क ऐड कर दिए हैं इन्होंने, जिसमें से दो भाई हम लोगों ने वो है कंप्लीट कर लिया है। और यहाँ पर अभी हम लोगों को जो है वो और भी चीज़ें करना है, जैसे कि हमें जो है वो अपना पैल क्यूब बनाना है और भाई अपने पैल मॉन्स्टर पकड़ने हैं। तो ठीक है, पर यहाँ पर लेवल 1 कर दिया है भाई, जो कि काफ़ी सही है। वैसे लेवल 30 शुरुआत में ही हो गया था, तो वो काफ़ी दिक्कत वाली चीज़ थी। अभी हम लोग जो है वो धीरे धीरे प्रोग्रेस कर सकेंगे। फिलहाल यहाँ पर मैं लकड़ियाँ कलेक्ट कर रहा हूँ और आज का अपना यही काम है भाई कि हम लोगों को पैल क्यूब बनाना है और कम से कम एक पैल तो पकड़ना ही है किसी भी हाल में, चाहे जितना टाइम लग जाए। तो ये काम तो करना ही है आज हम लोगों को। तो चलो फटाफट यहाँ पर लकड़ियाँ काटते हैं और देखते हैं भाई कितना टाइम लगेगा हम लोगों को। और अगर हो सके तो भाई हम लोग अपने लिए ना एक छोटा सा मतलब एक ही कमरे का घर भी बना लेंगे। बाकी अभी तो अपना केवल एक ही काम है भाई, लकड़ियाँ काटना और थोड़े बहुत पत्थर भी यानी कि स्टोर भी कलेक्ट करना, क्योंकि भाई इन दोनों के बगैर यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला है, यानी कि कुछ भी नहीं होने वाला है। क्योंकि अपने पास अभी जो है वो एक्स भी नहीं बनी है, क्योंकि लास्ट टाइम हमने बनाया था पर अपडेट करने की वजह से थोड़ी बहुत अपनी प्रोग्रेस जो है वो ख़त्म हो चुकी है। तो हो सकता है हम लोगों को अपना जो पैल बॉक्स है वो भी बनाना पड़े दोबारा से। बाकी देखते हैं, अभी यहाँ पर हम लोगों ने पैल बॉक्स और क्राफ्टिंग टेबल दो चीज़ें बना ली थी पहले ही लास्ट वाले एपिसोड में, अगर आप लोगों को याद होगा तो। बाकी यहाँ पर अभी थोड़े बहुत लकड़ियाँ कलेक्ट हो चुकी हैं, तो थोड़े बहुत पत्थर यानी कि स्टोन भी कलेक्ट करेंगे हम लोग, लेकिन थोड़ी लकड़ियाँ और ले लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा काम लगने वाली हैं भाई इन लकड़ियों का। और अपने पास कोई चेस्ट वगैरह तो है नहीं भाई कि काफ़ी कलेक्ट करके उसमें रख दें, तो वही है कि तोड़ते रहना है और भाई अपना काम करते रहना है। तो अभी यहाँ पर थोड़े बहुत पत्थर भी हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पर पड़ा हुआ है, तो फटाफट से भाई इस पे मारते हैं। और थोड़ा टाइम लगता है इसको कलेक्ट होने में, क्योंकि भाई हम लोग हाथ से तोड़ते हैं तो भाई मतलब ऑब्वियस सी बात है थोड़ा टाइम तो लगेगा ही भाई, हाथ है हथौड़ा नहीं है। बाकी हम लोग हथौड़े का काम कर रहे हैं अपने हाथों से ही। ज़्यादा मैं स्टोन कलेक्ट नहीं करूँगा, थोड़े बहुत ही मतलब इतने जितने यहाँ से मिल जाएंगे उतने में हम लोगों का शायद काम हो जाए। केवल हम लोग को एक्स ही बनानी है, बाकी उसके बाद देखेंगे जब काम लगेगा फिर से हम लोग जो है वो थोड़ी खुदाई कर लेंगे। तो अभी तो यहाँ पर भाई हम लोगों ने कलेक्ट कर लिया है काफ़ी ज़्यादा लकड़ियाँ और पत्थर भी। और यहाँ पर भाई चेंजेस तो है, जैसे कि यहाँ पर एक पहाड़ था जिस पर हम लोग क्लाइंब करते थे वो यहाँ पर नहीं है, वो इन्होंने हटा दिया है। बाकी यहाँ पर कुछ और पत्थर शायद इन्होंने ऐड किया है, ये वाला नहीं था पहले, हाँ ये वाला शायद नहीं था क्योंकि यहाँ पर पहाड़ था ना, तो इसी वजह से ये पत्थर यहाँ नहीं था, अभी यहाँ पर आ चुका है। बाकी ठीक है, यहाँ पर सामने क्रिस्टल भी है एक, और ये जो वाइट वाला पत्थर होता है ये तो हम लोग जो है वो नहीं इसको तोड़ सकते हैं। बाकी ठीक है, यहाँ पर सारी चीज़ें हैं। और जो अपना पैल बॉक्स है भाई जो हमने बनाया था वो यहाँ पर है। मुझे लग रहा था भाई सारी प्रोग्रेस अपनी जीरो हो चुकी है, पर नहीं, क्राफ्टिंग टेबल और अपना जो पैल बॉक्स है भाई ये दोनों ही यहाँ पर हैं। तो सबसे पहले हम लोग जो है वो क्राफ्ट करते हैं अपने लिए एक एक्स, दो मिनट लगेगा। तो देखते हैं भाई ये जब तक क्राफ्ट हो रहा है हम लोग कुछ और काम कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने पैल बॉक्स में और देखते हैं यहाँ पर टेक्नोलॉजीज़ में चल के कि हमें क्या-क्या चीज़ों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे कि यहाँ पर अभी दो ही चीज़ जो है वो अनलॉक है, बाकी सारी चीज़ें लॉक्ड हैं। तो अभी हमें जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ चाहिए वो चाहिए हमें भाई पैल क्यूब, जिसके लिए हमें तीन पॉइंट चाहिए, मतलब कि तीन टेक्नोलॉजी पॉइंट, यानी कि हमें भाई यहाँ पर लेवल सिक्स पर पहुँचना पड़ेगा उस टेक्नोलॉजी पॉइंट के लिए, क्योंकि हर एक दो लेवल पे भाई एक पॉइंट मिलता है। तो तीन पॉइंट के लिए हमें छः लेवल तक पहुंचना है किसी भी हाल में। और वैसा करने के लिए हमें अपनी एक्सपी यानी कि एक्सपीरियंस बढ़ाना पड़ेगा, एक्सपी कलेक्ट करनी पड़ेगी, और वैसा हम तभी कर सकते हैं, मतलब कि यार एक्सपी तभी कलेक्ट होगी जब हम लोग कुछ काम करेंगे, जैसे लकड़ियाँ काटेंगे, पत्थर तोड़ेंगे। बाकी यहाँ पर अपनी एक्स जो है वो भाई बनने वाली है, बस तीन सेकेंड और बचा है। तो उसके बाद हम लोग भाई अपने एक्स से पत्थर तोड़ेंगे और लकड़ियाँ काटेंगे, तो ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी। तो चलो फटाफट, वैसे इसमें स्टैमिना वाला कोई दिक्कत है नहीं कि मतलब काम करते वक्त अपना स्टैमिना नहीं ख़त्म होगा। जब आप दौड़ोगे भाई, रन करोगे, स्प्रिंट लगाओगे, कहने का मतलब है, तभी आपका जो स्टैमिना है वो थोड़ा कम होगा, पर थोड़ी देर बाद वो ऑटोमेटिक बढ़ जाता है। बाकी फ़िलहाल यार देखो अभी हम लोगों को बहुत ज़्यादा लकड़ियाँ काटनी पड़ेंगी, बहुत ज़्यादा एक्सपी पॉइंट कलेक्ट करना है हमें, और क्योंकि उसके लिए बहुत ज़्यादा लकड़ियाँ काटनी पड़ेंगी, बहुत पत्थर तोड़ने पड़ेंगे, तो वो सारे काम मैं करके तब आप लोगों से मिलता हूँ थोड़ी ही देर में।
A few moments later.
तो भाई फाइनली यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद हम लोग पहुँच चुके हैं अपने लेवल सिक्स पे और अपने पास तीन टेक पॉइंट हो चुका है। तो फटाफट से पैल क्यूब को करते हैं अनलॉक, और क्योंकि भाई उसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट है भी नहीं, मतलब कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वही है अपना, उसके बाद ही हम लोग कोई अपना पोकेमॉन पकड़ पाएंगे। तो मैंने इसको अनलॉक कर लिया है अपना पैल क्यूब को। बाकी अभी इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए होगा, क्राफ्ट करने के लिए हमें चाहिए होगा भाई अपने ये जो क्रिस्टल टाइप है ना वो दो चाहिए, एक पैल क्यूब बनाने के लिए दो क्रिस्टल, यानी कि कम से कम दो तो मैं बनाऊंगा ही। बाकी ठीक है, क्रिस्टल हम लोग यहाँ से कलेक्ट कर सकते हैं। देखते हैं इतने में हमें कितना क्रिस्टल मिलने वाला है। वैसे दो तो मिलना ही चाहिए मिनिमम।
पर फिर भी देखते हैं, तीन भी मिल सकता है, दिक्कत वाली कोई बात नहीं है। अबे ये क्या हुआ, एक ही मिला भाई, मुझे लगा दो तीन मिल जाएगा। कोई बात नहीं, यहाँ पर आगे भी थोड़े बहुत क्रिस्टल पड़े हुए हैं तो वहाँ से चलते हैं और क्रिस्टल थोड़ा बहुत कलेक्ट करते हैं। एक तो यहाँ पर भी है, ये देखो एक छोटा सा भाई पत्थर, इसको काटते हैं। इसमें से तो दो मिल ही जाना चाहिए यार, मतलब अगर एक एक मिलेगा तब तो बहुत दिक्कत हो जाएगी यार, मतलब बहुत ज़्यादा बार मुझे, चलो दो मिल गया इसमें तो इतना तो ठीक है, मतलब कि हाँ एक बार में दो तीन मिले तो ज़्यादा सही रहेगा। बाकी यहाँ पर सामने थोड़ा बहुत क्रिस्टल पड़ा हुआ है, यहाँ पर भी चलकर भाई इसको भी तोड़ लेते हैं और फिर हम लोग बनाएंगे अपना पैल क्यूब। देखते हैं फटाफट से भाई इसको तोड़ते हैं और इसमें से कितना मिलेगा। दो तीन तो शायद इसमें से भी मिला है। अपने पास टोटल अभी हो चुके हैं शायद से पाँच, तो दो पैल क्यूब तो बन ही जाएगा इतने में, क्योंकि उसके लिए भाई दो क्रिस्टल ही लगने हैं, तो दो मैं बना लूँगा फटाक से। और उसके बाद देखते हैं भाई पोकेमोन को पकड़ना कैसे है, मतलब कि उनको थोड़ा डैमेज तो करना ही पड़ेगा, पर ठीक है देखते हैं। सबसे पहले हम लोग चलकर अपना क्राफ्ट करते हैं, ये क्या कहते हैं इसको, पैल क्यूब। और क्योंकि भाई लकड़ियाँ यहाँ पर मैंने काफ़ी ज़्यादा कलेक्ट करी हैं तो मैं यहाँ पर ना अपने लिए घर भी बनाऊँगा अभी। तो एक काम करते हैं, अगर मुझे घर बनाना होगा तो मैं कहाँ बनाऊँ, जैसे कि यहाँ पर जगह तो काफ़ी बढ़िया खाली है तो यहाँ पर मैं बना सकता हूँ, पर ये बीच में एक पेड़ है तो उसको अगर हम छोड़ दें भाई, इस वाले ट्री को छोड़ दें तो यहाँ पर काफ़ी जगह है। वैसे इसको मैं तोड़ भी तो सकता हूँ, चलो इसको हटा देते हैं। उसके बाद यहीं पर हम लोग अपना घर बना लेंगे। तो चलो फटाफट से इसको जो है वो तोड़ते हैं और इसमें से भी थोड़ी बहुत लकड़ियाँ हम लोगों को मिल जाएंगी। और देखते हैं कितना बड़ा हम लोग, यानी कि बड़ा नहीं, ज़्यादा बड़ा तो नहीं बनाऊंगा, छोटा ही बनाऊंगा। जैसे कि मैं थ्री बाई थ्री का सोच रहा हूँ बनाऊँ, मतलब थ्री बाई थ्री का प्लेटफॉर्म बनाऊँ और उसमें जो है वो ऊपर रूफ लगा दूँ और वॉल और गेट और विंडो, बस इतने में अपना काम हो जाएगा। तो चलो यहाँ पर एक तो लगा दिया है, एक मिनट इस तरफ नहीं लगेगा, यहाँ पर लग जाएगा। तो चलो दो तीन यहाँ पर हो जाएगा, तो ये थ्री हो गया और उसके बाद तीन इस तरफ और इसी के जस्ट बगल में तीन ऐसे हो जाएगा। तो तीन बाई तीन का जो है अपना एक छोटा सा घर रहने लायक, सोने लायक बन जाएगा। बाकी इसके बाद अभी हम लोग क्या बना सकते हैं, वॉल या फिर विंडो। चलो सबसे पहले विंडो बनाते हैं और मैं दो विंडो लगाने वाला हूँ, एक तो यहाँ पर पीछे और सोच रहा हूँ एक इस तरफ भी लगा दें, इस वाले साइड में। एक मिनट यहाँ पर इधर आ जा भाई, ये यहाँ आगे लग जाएगा और एक ये पीछे की साइड, इस वाले साइड यहाँ पर। तो तीन विंडोज़ यहाँ पर हो चुकी हैं। गेट में एक ही लगाऊंगा और बाकी सारी अपनी वॉल्स आ जाएंगी। तो चलो वॉल्स लगाते हैं सबसे पहले यहाँ पर। और क्योंकि भाई मैं बीच में भी वॉल लगा सकता हूँ, पर मैं सोच रहा हूँ एक मिनट भाई लकड़ियाँ ही ख़त्म हो गई यार, इतनी ज़्यादा मैंने कलेक्ट करी थी, पर कोई दिक्कत नहीं भाई, थोड़ा सा और बचे अपना घर बनने के लिए, वो बन जाएगा। फिलहाल यहाँ पर अपने पैल क्यूब उठा लेते हैं और एक और मैंने लगा दिया है बनने को, क्राफ्ट होने को। तो तब तक के लिए हम थोड़ी बहुत लकड़ियाँ कलेक्ट कर लेते हैं और भाई जिससे कि अपना काम होता रहे। फिलहाल वहाँ पर अपना पैल क्यूब जो है वो क्राफ्ट हो ही रहा है और यहाँ पर लकड़ियाँ थोड़ी बहुत कलेक्ट कर लेते हैं जिससे कि अपना घर भी कंप्लीट हो जाए भाई लगे हाथ, मतलब कि उसके लिए वेट ना करना पड़े फिर बाद में।
तो चलो अभी यहाँ पर थोड़ी ही लकड़ियाँ मैंने कलेक्ट करी हैं, ज़्यादा नहीं, पर इतने में अपना थोड़ा बहुत काम हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मुझे लगाना है वॉल, तो यहाँ पर लग जाएगा एक वॉल, एक वॉल इस तरफ, और आगे की साइड में लगाऊंगा गेट, बाकी एक वॉल यहाँ पर, अरे यार आगे की तरफ लगाना है, हाँ यहाँ पर, और एक यहाँ पर इस साइड में, और फिर एक यहाँ पर, और एक मिनट भाई फिर से लकड़ियाँ ख़त्म हो गई। एक वॉल मैं यहाँ लगाऊंगा, उसके बाद रूफ लग जाएगा, और यहाँ पर एक गेट, बस इतना ही काम करना है। और इन सभी के लिए भाई एक एक आइटम के लिए पंद्रह लकड़ियाँ लगती हैं, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब लग जाती हैं यार, तभी तो मैं कहूँ भाई इतनी जल्दी कैसे लकड़ियाँ ख़त्म हो जा रही हैं। बाकी अपना दूसरा वाला भाई, दूसरा वाला पैल क्यूब भी यहाँ पर बन चुका है, इसको लेते हैं अपने पास और चलते हैं भाई अपना पहला पोकेमॉन पकड़ने। और वो रहा भाई सामने अपना एक पोकेमॉन, अपना एक पैल मॉन्स्टर। तो चलो फटाफट से उसके ऊपर अटैक करते हैं। और ये थोड़ा पावरफुल वाला है मुझे लगता है, इससे नीचे वाले मतलब इससे कम खतरनाक वाले भी दो तीन पैल अपने पास हैं जो हम पकड़ सकते हैं, पर शुरुआत ही हम खतरनाक वाले से करने वाले हैं भाई। यहाँ पर देख रहे हो कितना बढ़िया, अबे भाई यार एक बार में कितनी ज़्यादा एचपी ख़त्म किया मेरी इसने। चलो कोई नहीं, फटाफट से बस इस पर जो है वो हमें अटैक करते रहना है, अटैक करते रहना है, रुकना नहीं है। आधे से जैसे ही थोड़ा कम होगा वैसे ही मैं इस पर जो है वो अपना पैल क्यूब फेंक दूंगा। और पता नहीं देखते हैं यार ये चांस बताएगा या फिर नहीं कि कितना चांस है। और वैसे इसका नाम क्या है ये भी मुझे नहीं पता है, क्योंकि यहाँ कहीं लिख कर तो आ नहीं रहा यार, और मैं कोई अंतर्यामी तो हूँ नहीं जो मुझे नाम पता चल जाएगा। बाकी ठीक है भाई, इसका काफ़ी हेल्थ हमने जो है वो कम कर दिया है, और मुझे लगता है इतना काफ़ी होगा। चलो एक दो हिट और मारते हैं, और मुझे लगता है इतना काफ़ी है। अभी एक पैल क्यूब फेंक कर देखते हैं इसके ऊपर। तो चलो भाई क्या ये इतने में आ जाएगा? वैसे काफ़ी हेल्थ तो मैंने, अबे ये बोल रहा भाई मैक्सिमम हेल्थ से आप इसको नहीं पकड़ सकते। भाई ये मैक्सिमम हेल्थ है, मतलब यार तीन चार शॉट अगर मैं मार दूंगा तो ये मर जाएगा। तो चलो देखते हैं थोड़ा सा और इसको करते हैं, एक मिनट भाई साहब, क्या एक हिट और, एक मिनट चलो इसको फेंकते हैं। नहीं नहीं एक हिट और मैं दे सकता हूँ यार, नहीं तो अपना पैल क्यूब जो है वो बर्बाद हो जाएगा। तो एक मिनट इसको एक हिट देते हैं। अबे मर गया, अबे यार ये तो मर गया भाई गलती से। क्या मरे हुए को पकड़ सकते हैं क्या? एक मिनट फेंक के देख ही लेते हैं भाई, थ्रो करते हैं, नहीं पकड़ सकते भाई, हम डेड मॉन्स्टर को नहीं पकड़ सकते हैं। इसका मतलब है कि हमें फिर से अपने लिए पैल क्यूब मंगाना पड़ेगा, सॉरी बनाना पड़ेगा, और उसके लिए हमें जो है वो क्रिस्टल कलेक्ट करना पड़ेगा। तो वेट करना पड़ेगा। वेट मतलब क्या यार, मुझे थोड़ा दूर जाना पड़ेगा भाई क्रिस्टल लाने के लिए। फ़िलहाल के लिए यहाँ पर मैं थोड़ी बहुत लकड़ियाँ कलेक्ट करने वाला हूँ अपने घर बनाने में जो यूज़ होने वाली हैं। बाकी आज तो हम भाई अपना पहला पैल पकड़ कर ही रहेंगे, चाहे जो हो जाए। तो मैं एक काम करता हूँ भाई, देखो क्योंकि क्रिस्टल यहाँ पर दूर दूर तक दिख नहीं रहा है मुझे, हो सकता है थोड़ा बहुत आगे जाना पड़े, तो मैं कलेक्ट करके फिर से मिलता हूँ आप लोगों से। और क्योंकि अभी और कोई तो काम है नहीं जो मैं आप लोगों को दिखाऊँ, तो बस क्रिस्टल ही मुझे कलेक्ट करना है।
2,000 Years later.
तो चलो भाई फाइनली यहाँ पर अभी मुझे मिल चुका है अपना क्रिस्टल और अभी मुझे बस अपना जो है वो क्राफ्ट करना है पैल क्यूब, दो पैल क्यूब क्राफ्ट करने हैं और इस बार कैसे भी करके मुझे अपना पैल पकड़ना ही पड़ेगा। बाकी ठीक है, चलते हैं फटाफट से क्राफ्टिंग पे लगाते हैं अपने पैल क्यूब को, दोनों को ही लगा दिया है मैंने, तो फटाफट से भाई एक ही साथ दोनों क्राफ्ट हो जाएगा। अभी चलते हैं भाई अपने घर का थोड़ा इंतज़ाम कर लेते हैं। सबसे पहले तो ये वॉल लगने वाली है, ओ सॉरी ये डोर है, तो डोर सबसे पहले आगे लगेगा। और मैं क्या सोच रहा हूँ भाई कि बीच में एक आध डोर और लगा सकते हैं या फिर नहीं। पहले एक मिनट, पहले हम लोग लगाते हैं वॉल। यहाँ पर साइड में वॉल अभी नहीं लगी हुई है तो वॉल लगाते हैं यहाँ पर। तो चलो ये लग गई। और मैं सोच रहा हूँ यार बीच में पार्टीशन डाल दूँ जिससे कि दो रूम हो जाएगा, एक अपना सोने के लिए और एक अपना पैल्स के लिए, यार खाना पीना हो गया और सारी चीज़ें रखने के लिए। तो चलो ठीक है, यहाँ पर इतना मुझे लगता है काफ़ी है। अपना वाला ये रूम थोड़ा बड़ा है और यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ ना बीच में ना गेट लगा देते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये एक गेट हो जाएगा और यहाँ पर ये वाले रूम में जाने के लिए एक गेट यहाँ पर। तो इतना हो गया। अभी हम लोग एक गेट से इंटर करेंगे, इस वाले रूम में जाने के लिए ये गेट, सामने वाले रूम में जाने के लिए ये गेट। तो ये अपने पैल्स के लिए हो जाएगा। मैं पैल का बेड यहाँ पर लगा सकता हूँ। बाकी अपना बेड हम लोग जो है वो इस वाले रूम में यहाँ पर लगाएंगे विंडो के बगल में। बाकी इस जगह पर अपना चेस्ट वगैरह आ जाएगी, सारी चीज़ें आ जाएंगी। और अभी बारी है अपनी रूफ यानी कि छत लगाने के लिए, क्योंकि भाई बारिश वारिश में भाई पानी अंदर आ जाएगा, तो इतना तो ज़रूरी है कि अपना छत लगी रहे। तो चलो फटाफट से इसको लगा देते हैं। और मुझे लगता है अपने पास इनफ लकड़ियां हैं शायद से, और शायद हो जाएगा यहाँ पर अपना पूरा छत लग जाएगा। एक मिनट भाई लग जाए यार सही से। ये एक तो मैं अंदर फंस गया हूँ ना, तो उसकी वजह से मुझे लगता है ये सही से बन नहीं रहा है, सही से बैठ नहीं रहा है। एक मिनट मुझे बाहर जाना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ से निकलते हैं बाहर। तो ये रहा बाहर जाने का रास्ता। तो चलो अभी हम लोग बाहर निकल चुके हैं और यहाँ पर मुझे रूफ लगानी है, पर ये सही से भाई लग नहीं रही है। और लग जाए यार एक मिनट, ये बाहर की साइड लग रही है यार, बाहर की साइड मुझे नहीं अंदर की साइड लगाना है। पहले एक काम करते हैं भाई, डिलीट करते हैं अपने जो बीच में दो गेट लगे हैं ना, मुझे लगता है ये फालतू में ही लग गया, इसको हटाते हैं। तो एक मिनट, गेट नहीं हटा। अबे यार पीछे की वॉल अपनी जो है वो डिलीट हो गई भाई, यहाँ पर वॉल भी लगानी पड़ेगी। अपने पास जो है वो कोई भी ब्लॉक अभी बचा नहीं हुआ है, नहीं नहीं है भाई, थोड़ी लकड़ियाँ अपने पास बची हैं, तो ये वॉल तो यहाँ पर लग जाएगी, इतनी है। तो चलो वॉल मैंने लगा दिया है। बाकी इसके बाद अभी केवल अपने छत का काम बचा रह गया, बाकी सारी चीज़ें तो हो गई हैं। तो एक काम करते हैं फटाफट से ना अपना छत भी लगा देते हैं यहाँ पर। तो चलो यहाँ पर छत लग चुकी है, पर अपनी लकड़ियाँ ख़त्म हो चुकी हैं यहाँ पर। ज़्यादा नहीं, बस भाई तीन ही प्लेटफॉर्म और लगाना है, यानी कि टोटल 45 वुड्स की हमें ज़रूरत पड़ेगी, पर वो भी हमें जो है वो तोड़ने जाना पड़ेगा क्योंकि अभी एक भी नहीं है, मतलब कि पाँच लकड़ियाँ अपने पास है। थोड़ी बहुत यहाँ से तोड़ लेते हैं। और अपना जो पैल क्यूब है भाई वो भी क्राफ्ट हो ही रहा होगा या फिर लगभग हो ही गया होगा। ये पेड़ काट देते हैं, उसके बाद चलते हैं भाई उसको भी कलेक्ट करेंगे और पहला पैल भी पकड़ेंगे। अभी तो सबसे पहले यार देखो ऊपर छत ही लगानी है, ज़्यादा लगानी नहीं, पहले लकड़ियाँ कलेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद फिर बात करते हैं। जैसे ये वाला पेड़ जो बगल में ही है तो इसको तोड़ लेता हूँ मैं सबसे पहले।
और एक मिनट भाई, ये सीधा रह के क्यों नहीं भाई अपनी एक्स चलाता है? देखो इधर उधर एकदम डांस करता रहता है। तो चलो अभी यहाँ पर छत लगा देते हैं, उसके बाद हम लोग चलेंगे अपना पैल पकड़ने के लिए। और यार यहाँ पर तीन ही प्लेटफॉर्म लगाना है, पर ये एक मिनट, अबे घूम क्यों नहीं रहा है अपना कैरेक्टर? चलो घूम गया यहाँ पर। और एक मिनट यार लग जा भाई, ये बाहर की साइड लग रहा है मुझे। ओह चलो अंदर लग गया। अभी दो और बचा हुआ है यहाँ पर, एक और ये, और ये लास्ट वाला यहाँ पर लग जा भाई, लग जा अंदर जाके। अबे लग जा यार भाई, अभी केवल एक बचा हुआ है, इसमें ज़्यादा टाइम लग जाएगा क्या? अबे यार भाई ये उधर क्यों नहीं जा रहा है? अबे जाना तो चाहिए भाई, मतलब पता नहीं क्यों ये उधर नहीं जा रहा है। और एक मिनट कैसे जाएगा? क्या हम अपने घर के ऊपर चढ़ सकते हैं? चलते हैं, चढ़ कर देखते हैं भाई। वैसे सीढ़ियाँ तो लगी हुई नहीं है। ओ भाई हम ऐसे ही चढ़ सकते हैं भाई, अपना कैरेक्टर जो है काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है। तो ये वाला जो प्लेटफॉर्म है, क्या मुझे इसे रोटेट करना है? चलो रोटेट करके ही देख लेते हैं, आ जाए बस। वैसे इसको देखने में तो ऐसा लग रहा है कि ये जो ये वाला हिस्सा है भाई, ये बाहर की तरफ ही जाएगा, और पर फिर भी भाई अंदर लगना तो चाहिए ना। ये क्या तरीका है यार भाई, यार इसमें काफ़ी टाइम लग जा रहा है मुझे ऐसा लगता है। ये लगेगा नहीं यार इतनी आसानी से, क्योंकि भाई इसको मैं रोटेट कर रहा हूँ फिर भी ये जो है वो यहाँ पर लग नहीं रहा है। और मुझे लगता है यहाँ पर ऊपर जगह खाली रहनी ही चाहिए, पता नहीं पर क्यों रहनी चाहिए यार। मैं चाहता हूँ मेरा छत पूरा पैक रहे भाई, यहाँ पर इतनी दूर खुला रहेगा कोई भी जानवर आ सकता है यहाँ से। पर अभी हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं, गलती से हमने एक प्लेटफॉर्म बाहर की ओर लगा दिया है जिसको हमें डिलीट करना पड़ेगा, क्योंकि मैं बिल्कुल नहीं चाहता हूँ कि यहाँ पर दिखे, थोड़ा भद्दा लगेगा। वैसे अच्छा तो ये अभी भी नहीं लग रहा है, पर वैसे ज़्यादा ही भद्दा लग रहा था। अभी फ़िलहाल अपना पैल क्यूब लेते हैं और चलते हैं पैल पकड़ने, और घर का मैटर हम लोग बाद में सॉल्व कर लेंगे। तो चलो भाई, कहाँ गया अपना पहला पैल जिसको हमें पकड़ना है? वैसे कोई भी मैं पकड़ सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि एकदम भाई मतलब कम लेवल वाला है। यहाँ पर ये ज़्यादा लेवल वाला है भाई, इसी ने मतलब कि भाई अपना दो पैल क्यूब बर्बाद किया था। तो हम लोग भाई इसी को पकड़ने वाले हैं। सबसे पहला पोकेमॉन अपना यही होगा जिसको हम पकड़ेंगे। और ये क्या हो रहा है भाई, इसको लग क्यों ना रही है अपनी एक्स से? चलो भाई लग गई। एक मिनट भाई, एक ही पंच में कितनी ज़्यादा एचपी मेरी इसने भाई कम कर दी। थोड़ा सा मुझे बचना पड़ेगा भाई, अपनी भी हेल्थ यहाँ पर कम होगी नहीं तो भाई ये क्योंकि अपने ऊपर अटैक कर रहा है और भाई इसके एक पंच से काफ़ी ज़्यादा अपनी एचपी कम हो रही है, तो हमें थोड़ा बचना भी पड़ेगा। वैसे मैंने इसकी आधी एचपी ख़त्म कर दी है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको पकड़ने में। पर भाई इसने भी अपनी आधी एचपी के आधी से ज़्यादा ही ख़त्म कर दी है। थोड़ी देर भाई यार इससे दूर ही रहते हैं, क्योंकि अपनी जो हेल्थ है वो अपने आप ही बढ़ जाती है, तो इससे थोड़ा दूर रहेंगे तो थोड़ी देर के लिए अपनी हेल्थ तो बढ़ेगी ही। और उसके बाद फिर जैसे ये हेल्थ बढ़ जाएगी हम लोग चलकर इसके ऊपर दोबारा से अटैक करेंगे। और क्योंकि इसकी हेल्थ तो बढ़ नहीं रही है तो ठीक है भाई, केवल अपनी हेल्थ बढ़ रही है, वो उतने पे ही अटका हुआ है। तो चलो एक आध दो और हमला कर देते हैं इसके ऊपर।
नहीं नहीं भाई अभी नहीं कर सकते, क्योंकि भाई दो ही पंच का मैं बचा हुआ हूँ। दो पंच अगर उसने लगा दिया तो मैं ऐसे ही मर जाऊँगा, और मैं चाहता नहीं हूँ कि पहले ही पैल का शिकार मैं बन जाऊँ। अपने पास अभी एक ही पैल, एक भी पैल नहीं है। और अपनी हेल्थ यहाँ पर धीरे धीरे बढ़ रही है और मुझे लगता है काम भर की हेल्थ बढ़ गई है। तो चलो अभी इसके ऊपर अटैक करते हैं और इसको मारते हैं थोड़ा सा, और जैसे ही एकदम थोड़ी सी हेल्थ बचेगी वैसे ही हम लोग इसके ऊपर अपना पैल क्यूब फेंक देंगे। और मुझे लगता है अब टाइम आ चुका है भाई इसके ऊपर अपना पैल क्यूब फेंकने का। तो चलो चलो भाई मैं तैयार हूँ एकदम अपना पैल क्यूब फेंकने के लिए, या फिर इसके ऊपर थोड़ा और अटैक कर देते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम भाई अपने साथ ऐसा ही कुछ हुआ था। एक मिनट, अभी एकदम कम है भाई इसकी हेल्थ, और अभी जो है वो अपना पैल क्यूब फेंकने का सही टाइम है। तो फेंकते हैं भाई, क्या ये अंदर आएगा या फिर नहीं, तो चलो देखते हैं। वैसे इसका नाम डेमोन है, तो ठीक है भाई। यहाँ पर चांसेस कितने परसेंट है? ओ अबे अबे इतनी कम हेल्थ पे भी ये नहीं गया, फिर से फेंकते हैं भाई। अबे ये मतलब ये गलत बात है, अगर एक हिट मैंने उसको दे दी भाई तो वो ऐसे ही ख़त्म हो जाएगा। तो अभी तो आ जाना चाहिए यार वो अपने पैल क्यूब में, देखते हैं भाई। और अगर इस बार नहीं आया तो एक मिनट आ जाएगा, आ जाएगा। ओ भाई फाइनली यहाँ पर फाइनली हमने अपना पहला पैल पकड़ लिया है अपने Last World में। और भाई ये काफ़ी खतरनाक पैल है, मतलब कि यार तीन चार से मैं मिला हूँ उसमें से सबसे खतरनाक यही वाला है। और यार कितनी दूर जाके ये भाई मतलब निकल रहा है पॉकी बॉल से। और ये देखो भाई ये अपना पहला पोकेमॉन है, इसको हम लोग वापस बुला सकते हैं, फिर बाहर निकाल सकते हैं और फिर वापस बुला सकते हैं। तो अभी अपने पास एक पैल आ चुका है और काफ़ी टाइम लग गया इसको पकड़ने में, और हमने अपने लिए एक छोटू सा घर भी बना लिया है। तो ठीक है भाई, काफ़ी लंबी ये वीडियो हो गई, वैसे मुझे लगा नहीं था इतनी लंबी होगी। तो इस वाली वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए bye bye and take care.